Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपने channel H P exam corner में आप सभी लोगों का स्वागत करती हूं। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपके एग्ज़ाम्स की प्रेपरेशंस भी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, जो हमने लास्ट वीडियो की थी उसमें बिलासपुर से रिलेटेड हमने इम्पॉर्टेंट एम सी क्यूज़ के थर्टी क्वेश्चंस किए थे। तो आज हम next thirty to thirty two questions करने वाले हैं बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड। तो इसी के साथ बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वो सभी हम इस वीडियो में कंप्लीट कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक पिछली वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ आप पिछली वीडियो देख लीजिए, उसके बाद आप नेक्स्ट एमसीक्यूज़ अटेम्प्ट कर सकते हैं। और इसी के साथ फ्रेंड्स, अगर आपने मेरी डिटेल्ड जो मैंने हर एक district wise H P G K करवाई है वो भी नहीं देखी है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक मेंशन किया है, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर लिंक पर इजीली जो है district wise H P G K check कर सकते हैं। इसी के साथ फ्रेंड्स, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे हर एक सब्जेक्ट वाइज जो प्लेलिस्ट है उसका लिंक मैंने मेंशन किया है, तो आप जिस भी सब्जेक्ट से रिलेटेड नोट्स पाना चाहते हैं, वीडियो देखना चाहते हैं, तो आप उससे इजीली लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। तो चलिए friends, without wasting any time हम आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन है कि बिलासपुर के राजा को अंग्रेज़ों ने किस वर्ष सन सनंद द्वारा सतलुज के दाहिने क्षेत्रों पर उसका अधिकार पक्का कर दिया था? तो फ्रेंड्स, बिलासपुर के किस राजा को अंग्रेज़ों ने सनंद द्वारा, ठीक है, तो फ्रेंड्स किस वर्ष उन्होंने अपना अधिकार पक्का किया था? तो ऑप्शंस है फरवरी अठारह सौ छियालीस, मार्च अठारह सौ छियालीस, अक्टूबर अठारह सौ सैंतालीस, अप्रैल अठारह सौ अड़तालीस। तो फ्रेंड्स, अक्टूबर अठारह सौ सैंतालीस में जो है बिलासपुर के राजा को अंग्रेज़ों ने सनंद द्वारा सतलुज के दाहिने क्षेत्रों पर अपना अधिकार पक्का कर लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिलासपुर रियासत के किस बिलासपुर रियासत में किस वर्ष भूमि बंदोबस्त अभियान चलाया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फ्रेंड्स, बिलासपुर में किस वर्ष जो है भूमि बंदोबस्त अभियान चलाया गया? तो ऑप्शन है nineteen twenty, nineteen thirty, nineteen thirty five या नाइनटीन फोर्टी टू। तो राइट आंसर होगा नाइनटीन थर्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिलासपुर के किस राजा ने अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में जगत खाना एवं स्वारघाट टैंकों का निर्माण करवाया? तो ऑप्शन है जगत चंद ने करवाया था, हीरा चंद ने, कल्याण चंद या संसार चंद। तो फ्रेंड्स, हीरा चंद द्वारा जो है जगत खाना एवं स्वारघाट टैंकों का निर्माण करवाया गया था। याद रखना है, काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे, किस राजा ने टैंक संगवाना बिलासपुर का निर्माण करवाया था? तो फ्रेंड्स, टैंक संगवाना का निर्माण किस राजा के द्वारा करवाया गया था? तो ऑप्शन है टेकचंद, वीरचंद, विजय चंद या फिर भूपचंद। तो फ्रेंड्स विजय चंद द्वारा जो है टैंक संगवाना का निर्माण करवाया गया था। तो ऑप्शन सी विजय चंद जो है राइट आंसर होगा। नेक्स्ट बात करेंगे कांगड़ा के राजा संसार चंद ने किस वर्ष बिलासपुर पर आक्रमण किया? तो फ्रेंड्स संसार चंद ने कब किया था बिलासपुर पर आक्रमण? तो ऑप्शन है seventeen sixty two, seventeen seventy, seventeen ninety five या एटीन ज़ीरो थ्री। तो फ्रेंड्स सेवनटीन नाइन्टी फाइव में जो है संसार चंद ने बिलासपुर पर आक्रमण किया था। याद रखना है आपने, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है झांझरधार में संसार चंद ने किले का निर्माण किया, उस किले का नाम। तो फ्रेंड्स शॉर्ट में अगर मैं आपको बताऊं कि संसार चंद ने झांझरधार में किस किले का निर्माण किया था, तो ऑप्शन है संसारपुर, छातीपुर, चंद्रपुर या स्वारघाट। तो फ्रेंड्स छातीपुर का निर्माण करवाया था संसार चंद ने, ठीक है, याद रखना है संसार चंद ने क्या छातीपुर का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में क्रांति के समय कहलूर का राजा कौन था? तो फ्रेंड्स अठारह सौ सत्तावन की क्रांति रिवॉल्ट जब हुआ था तो उस समय कहलूर के राजा थे, ऑप्शन है दीवान चंद, जगत चंद, साहिब चंद या हीरा चंद। तो फ्रेंड्स अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय हीरा चंद जो है बिलासपुर के राजा थे, ठीक है, याद रखना है आपको, काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। नेक्स्ट है सन उन्नीस सौ ईस्वी में बिलासपुर का सुप्रसिद्ध रंग महल जो गोविंद सागर में डूब गया है उसका निर्माण किसने करवाया था? तो फ्रेंड्स बिलासपुर का रंग महल जो कि गोविंद सागर में डूब गया उसका निर्माण ऑप्शन है हीराचंद ने करवाया था, कबीर चंद, सुहाग चंद या फिर विजय चंद। तो किसके द्वारा करवाया गया था रंग महल का निर्माण? तो राइट आंसर होगा विजय चंद के द्वारा। तो ऑप्शन डी विजय चंद जो है राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, बिलासपुर रियासत का अंतिम राजा कौन था? तो फ्रेंड्स बिलासपुर जो रियासत है उसके अंतिम राजा कौन थे? तो ये मैंने आपको ऑलरेडी बताया हुआ है। तो कौन थे? आनंद चंद थे, ठीक है। नेक्स्ट है जुग्गा आंदोलन किस जिले में हुआ था? तो फ्रेंड्स जुग्गा आंदोलन कहाँ हुआ था ये क्वेश्चन भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो ये कहाँ हुआ था? बिलासपुर जिले में हुआ था जुग्गा आंदोलन। नेक्स्ट है बिलासपुर हिमाचल का कौन सा जिला बना था? तो फ्रेंड्स ऑप्शन है दूसरा, पांचवा, छठवां या दसवां। तो फ्रेंड्स बिलासपुर पांचवा जिला बना था हिमाचल प्रदेश का। आज़ादी के समय हिमाचल प्रदेश में केवल चार जिले थे और पांचवा जिला किसे बनाया गया? बिलासपुर को। नेक्स्ट है बिलासपुर में कितने विधानसभा सीटें हैं? तो फ्रेंड्स विधानसभा सीटों वाली वीडियो भी मैं आपको करवा चुकी हूँ ऑलरेडी, अगर आपने नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाकर मिक्स्ड एच पी जी के की जो प्लेलिस्ट है उसमें चेक कर सकते हैं। तो ऑप्शन है तीन, पाँच, चार या छः। तो फ्रेंड्स बिलासपुर में चार विधानसभा सीटें हैं। बिलासपुर और कुल्लू में आपकी सिर्फ चार हैं।
बाकी आपकी पांच या अलग अलग हैं, ठीक है। चार वाली मैं बता रही हूँ, सिर्फ बिलासपुर और कुल्लू में चार चार है। नेक्स्ट है बिलासपुर का लिंग अनुपात दो हज़ार ग्यारह में कितना है? तो friends eight ninety eight, nine eighty one, नौ सौ सत्तर या नाइन्टी सेवन। तो फ्रेंड्स अगर हम बात करें बिलासपुर के लिंग अनुपात की तो नाइन एट्टी वन है बिलासपुर का लिंग अनुपात। ये भी मैंने आपको बताया था जब मैंने आपको बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट डिटेल में करवाई थी। नेक्स्ट बात करते हैं बिलासपुर के किस स्थान पर पशु प्रजनन केंद्र है? तो फ्रेंड्स पशु प्रजनन केंद्र कहाँ पर है? ऑप्शन है देवली, स्वारघाट, कोठीपुरा या रघुनाथपुरा। तो फ्रेंड्स कोठीपुरा में है पशु प्रजनन केंद्र। नेक्स्ट बात करेंगे बिलासपुर की जनसंख्या दो हज़ार में कितनी थी? तो हम बात करेंगे ऑप्शंस की three lakh eighty one thousand nine fifty six, four lakh fifty thousand nine thirty five, two lakh twenty thousand six hundred या फिर six lakh sixty thousand two hundred twenty. तो फ्रेंड्स बिलासपुर की दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार कितनी जनसंख्या है? तो तीन lakh eighty one thousand nine hundred fifty six, याद रखना आपको। नेक्स्ट है बिलासपुर के राजा संपूर्ण चंद की हत्या किसने की थी? संपूर्ण चंद की हत्या किसने की थी? ऑप्शन है ज्ञानचंद, मेघचंद, रतनचंद या रामचंद। तो रतन चंद ने जो है बिलासपुर के संपूर्ण चंद की हत्या की थी, याद रखना है आपको। नेक्स्ट है बिलासपुर के किस राजा ने सरहिंद के वायसराय के प्रभाव में आकर इस्लाम धर्म अपनाया था? तो फ्रेंड्स कौन से राजा ने? ऑप्शन है ज्ञानचंद, मेघचंद, रतनचंद, देवचंद। तो फ्रेंड्स कौन से राजा थे? ज्ञानचंद ने जो है इस्लाम धर्म को अपना दिया था। याद रखना है कि किस राजा ने इस्लाम धर्म को अपनाया था, सरहिंद के जो वायसराय हैं उनके प्रभाव में आके, तो वो थे ज्ञानचंद, ठीक है। नेक्स्ट है कांगड़ा के राजा ने सोलह सौ सरसठ में बिलासपुर के किस राजा को नदौन में जहर दिया था? तो ऑप्शन है ज्ञानचंद, दीपचंद, मेघचंद या उदयचंद। तो फ्रेंड कांगड़ा के राजा ने सोलह सौ सरसठ ईस्वी में नदौन में दिया था दीपचंद को जहर, याद रखना है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है बिलासपुर के किस राजा ने हिंडूर सीमा पर एक किले का निर्माण कराया था? तो फ्रेंड्स किस राजा ने हिंडूर की सीमा पर, हिंडूर का आप मुझे बताएंगे कि हिंडूर कहाँ का प्राचीन नाम है। ऑप्शन जो आ, कमेंट बॉक्स में आप मुझे बताएंगे कि हिंडूर किसका प्राचीन नाम था, और साथ ही ये भी बताइए कि किसने जो है हिंडूर सीमा पर किले का निर्माण कराया था। तो ऑप्शन है कल्याणचंद, दीपचंद, रामचंद या मेघचंद। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या होगा? कल्याण चंद ने करवाया था। नेक्स्ट बात करते हैं रामू वजीर और साहिब अमर सिंह वजीर किस रियासत से संबंध रखते थे? तो ऑप्शन है कहलूर से, सिरमौर से, कांगड़ा से, चंबा से। तो फ्रेंड्स अगर बात हो रामू वजीर या साहिब अमर सिंह वजीर की तो वो कहलूर रियासत से संबंध रखते थे, याद रखना है आपको। नेक्स्ट है बिलासपुर के किस राजा ने शासनकाल को, बिलासपुर के किस राजा के शासनकाल को काला युग कहा जाता है? ठीक है, तो ऑप्शन है महान चंद के, खड़क चंद, जगत चंद या कृपाल चंद। तो फ्रेंड्स खड़क चंद के शासनकाल को जो है काला युग कहा जाता है, याद रखना है, खड़क चंद के शासनकाल को काला युग कहा जाता है। नेक्स्ट है बिलासपुर का कौन सा राजा गद्दी छोड़कर वृंदावन चला गया था? तो ऑप्शन है हीराचंद, जगतचंद, पृथ्वीचंद या भूमि चंद। तो फ्रेंड्स जगत चंद है राइट आंसर इसका। तो जगत चंद ने क्या किया था, राजपाट छोड़कर गद्दी छोड़ दी थी और वृंदावन वो चले गए थे। ठीक है, नेक्स्ट है कोटधार, नैना देवी धार और त्यून धार किस जिले में है? तो फ्रेंड्स ये धारें बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछ ली जाती है। कोटधार भी पूछी जा सकती है, त्यून धार भी पूछी जा सकती है और नैना देवी धार एक एक करके पूछी जा सकती है। तो ये किस जिले में है? ऑप्शन है हमीरपुर, ऊना, बिलासपुर या कांगड़ा। तो फ्रेंड्स कोटधार पूछी जाए या नैना देवी धार या त्यून धार, तो ये तीनों ही धारें कहाँ हैं? बिलासपुर में। नेक्स्ट है बछरेटू, फतेहपुर और नौरनगढ़ किले किस जिले में स्थित है? तो फ्रेंड बछरेटू पूछा जाए, फतेहपुर पूछा जाए या नौरनगढ़ किला पूछा जाए, तो ये जो किले हैं ये कहाँ है? हमीरपुर, चंबा, सिरमौर या बिलासपुर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी बिलासपुर में है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फिफ्टी फाइव, जमथाल टैंक और रिवालसर टैंक किस जिले में स्थित है? तो फ्रेंड्स जमथाल टैंक पूछा जाए या फिर रिवालसर टैंक पूछा जाए तो ये दोनों ही टैंक कहाँ पर है? बिलासपुर में है। ठीक है, याद रखना आपको, जमथाल टैंक या रिवालसर टैंक दोनों टैंक कहाँ पर है? बिलासपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा, कौन सी पूर्व रियासत सतधार प्रदेश के नाम से प्रसिद्ध है? तो फ्रेंड्स कौन सी रियासत है जिसे सतधार के नाम से जाना जाता है? वहाँ पे सात धारे हैं मेनली। तो ऑप्शन है कहलूर, हिंडूर, बूशहर या क्योंथल। तो फ्रेंड्स कहलूर को ही सतधार के नाम से जाना जाता है। यहाँ पे सात धारे जो हैं बहुत प्रसिद्ध हैं। नेक्स्ट बात करेंगे बिलासपुर के उत्तर में हमीरपुर एवं पश्चिम में क्या स्थित है? तो जल्दी से मुझे बताइए कि बिलासपुर के पश्चिम में क्या है। तो ऑप्शन है सोलन, ऊना, कांगड़ा या मंडी। तो फ्रेंड्स पश्चिम में है ऊना। ठीक है, नेक्स्ट बात करेंगे बिलासपुर जिले का क्षेत्रफल वन वन सिक्स सेवन वर्ग किलोमीटर जो है हिमाचल प्रदेश के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत बनता है? तो फ्रेंड्स ये ऑप्शंस हैं two point zero one percent, two point ten percent, two point seven seven percent या three point nine zero percent. तो फ्रेंड्स बिलासपुर का जो टोटल एरिया है हिमाचल प्रदेश का कितना है? टू पॉइंट टेन परसेंट है। याद रखना है आपको, इम्पॉर्टेंट है।
नेक्स्ट बात करेंगे, बिलासपुर नौ अक्टूबर उन्नीस सौ अड़तालीस को क्या बना? नौ अक्टूबर उन्नीस सौ अड़तालीस को, तो ऑप्शन है केंद्र शासित प्रदेश बना था, पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था, ग श्रेणी का राज्य बना था या मुख्य आयुक्त प्रांत बना था। तो फ्रेंड्स ऑप्शंस में से जो आपका सही होगा सी ऑप्शन, ग श्रेणी का राज्य बना था। ये कब? नौ अक्टूबर उन्नीस सौ अड़तालीस को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन सिक्सटीएथ क्वेश्चन की बात करेंगे। उन्नीस सौ तीन ईस्वी के आसपास बिलासपुर रियासत के किस राजा को रियासत से निर्वासित कर दिया गया और बनारस में रहने का हुक्म दिया गया? तो ऑप्शन है अमरचंद, महानचंद, हीराचंद या फिर विजयचंद। तो फ्रेंड्स उन्नीस सौ तीन ईस्वी के आसपास कौन से वो राजा थे जिनको उनकी रियासत से निकालकर उन्हें बनारस में रहने का हुक्म दिया गया? तो ऑप्शन राइट क्या होगा? विजयचंद। डी ऑप्शन जो है सही होगा, ऑप्शन डी विजयचंद, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। भूमि राजस्व को अठारह सौ तिरसठ ईस्वी तक बिलासपुर रियासत में फसल के अंश के रूप में लिया जाता था, उसकी मात्रा पैदावार के कितने भाग होती थी? तो ऑप्शंस इसमें हैं पैदावार का तीसरा हिस्सा, चौथा हिस्सा, पांचवा या छठा हिस्सा। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन को मैं एक बार दोबारा पढ़ रही हूँ कि भूमि राजस्व दर जो कि अठारह सौ तिरसठ ईस्वी तक बिलासपुर रियासत में फसल के अंश के रूप में ली जाती थी। तो फ्रेंड्स क्या होता था जी, जो भी फसल होती थी उस टाइम पे किसानों के द्वारा, तो उसका कुछ एक पार्ट जो है पैदावार जो भी होती थी वो भूमि राजस्व दर के रूप में ले लिया जाता था। तो फ्रेंड्स कितना परसेंट वो लिया जाता था? तो ऑप्शन है तीसरा, पैदावार जो होती थी उसका तीसरा हिस्सा लिया जाता था, चौथा, पांचवा या छठवां। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या होगा? पैदावार का तीसरा हिस्सा जो है भूमि राजस्व दर के रूप में लिया जाता था। कब लिया जाता था? अठारह सौ तिरसठ में। तो फ्रेंड्स इसी के साथ बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे सभी मैंने आपको करवा दिए हैं। तो होपफुली आपको फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए, बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you friends, thank you for watching my video. Keep learning and keep sharing. Thank you.